नमस्कार, मैं हूं इंद्र मोहन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल ऑल पार्टी मीटिंग की अध्यक्षता की। इस अध्यक्षता में सोनिया गांधी, शरद पवार जैसे नामी नेता मौजूद थे। इस दौरान इन तमाम नेताओं ने सरकार से यह जानने की कोशिश की कि आखिर भारत चीन विवाद पर सरकार का क्या स्टैंड है। क्या सरकार को पता नहीं था कि चीनी सैनिक हमारी जमीन पर घुस आए हैं? क्या सरकार के पास सैटेलाइट तस्वीरें मुहैया नहीं हो रही थी जिससे उन्हें यह पता चल सके कि चीन कहां तक कब्जा जमाए हुए है? साथ ही सोनिया गांधी ने यह भी सवाल किया कि क्या भारत की खुफिया एजेंसियां पूरी तरीके से फेल हो चुकी हैं। इन तमाम सवालों को सुनने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी तकरीबन 10 मिनट जवाब दिया तमाम नेताओं को, और उस जवाब में उन्होंने यह साफ कर दिया कि वह भारत के एक इंच भी जमीन किसी के भी कब्जे में जाने नहीं देंगे।
मैं आपको भी आश्वस्त कर रहा हूं कि हमारी सेना देश की रक्षा के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रही है। डिप्लॉयमेंट हो, एक्शन हो, काउंटर एक्शन हो, जल थल नभ में हमारी सेनाओं को देश की रक्षा के लिए जो करना है वो कर रही है। आज हमारे पास ये कैपेबिलिटी है कि कोई भी हमारी एक इंच जमीन की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख सकता। आज भारत की सेनाएं हर सेक्टर में एक साथ मूव करने में पूरी तरह सक्षम है। ऐसे में हमने जहां एक तरफ सेना को अपने स्तर पर उचित कदम उठाने की छूट दी है, वहीं दूसरी तरफ डिप्लोमेटिक माध्यमों से भी चीन को अपनी बात दो टूक स्पष्ट कर दी है। भारत पीस और फ्रेंडशिप चाहता है, लेकिन अपनी सॉवरेनिटी की रक्षा हमारे लिए सर्वोपरि है।